nanno friends, तो आज हम जा रहे हैं सरसाड़ी करके गाओं में, जहां पे मेरे मदर इनला के मम्मी है यानि की मेरे नानी सास जी उनको लेने जा रहे हैं हम, तो friends जैसे की आप देख रहे हैं, सामने जो पहाड़ी है सबसे उन्ची, वह है बिजली महादेव की पहाड़ी तो किसी दिन वहां पर भी ले चलेंगे, आपको ऊपर जाके जो है शिव जी का बहुत यहां पर मुश्वूर मंदिर है बहुत दो दूर से यहां पर लोग दर्शन के लिए आते हैं तो आपको जरूर ले चलेंगे वहां पे भी तो यहां से मेरे जो ससुराल है वहां से बिल्कुत सामने ये पहाड़ी दिखती है और ये हाइवे है जर ले बिल्कुत सामने हाइवे जरूर बिल्कुत पे रड़य। झाल झाल यह देखिए जो कैक्टिस में यह परपल कलर कर whether आपको दिख रहे हैं इसकी नहाँ मह्न दि लगती है हाथों में बिल्पुल जैसे हीना महंधी होती है नहां वैसा ही कलर आता है यह देखिए यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं और कितना यहां पे कचरा फैला के जाते हैं देखिए जो भी उन्होंने खाया पिया है सब यहीं पे फैंग दिया है कचरा हम यहां पे थोड़ी देर के लिए शूट करने के लिए तो हमने भी चिप्स और पोल्डरिंग खाए लेकिन हम लोग ट्रैश बेक ज़रूर ले जाएं और बिल्कुल भी पर्यावरण को गंदा ना करें अपने अन्वार्मेंट को बचाएं तो आन दा वे हम इस होटल में रुके थे होटल चिल्मोर हाइट्स यह बहुत ही पीसफुल प्लेस है और बहुत ही अच्छा होटल है यह तो डाउन स्टेर्ज जाके इन्होंने अपने रूम्स बनाए हैं तो हम इनके रूम्स देखने जा रहे हैं जो की बहुत ही वेल डेकरोटिड है और वेल मेंटेंड है बहुत ही हाइजीन का इन्होंने ध्यान रखा है और हर एक रूम से विव इतना अच्छा दिख रहा था पारवती नदी और सामने जो पहाड है बहुत ही पीसफुल एरिय है आप जरूर विजिट कीजिएगा चिल मोड एक जगा है उसी नाम पे जो है इन्होंने होटल का नाम रखा है झाल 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 नमस्कार मैं प्रवीन कुमाप हम यहां पर होटल चिल मोड हैट रन कर रहे हैं यह लोकेट है उन्तर से 6 किलो मेटर और यहां पर टैक्सी से या फिर आपका अबसी से पहुंचा आ सकता है इसके लिए वीडियो बना रहे हैं अब पास एक अच्छा रस्ट्रेंट एपलेवल है रूम्स है और बहुत अच्छा फैमिले इंवाइर्मेंट और स्टाफ सपोर्टिव स्टाफ है तो नहीं आगरे करूंगा आप लोग जब्दी कभी मनिकरन जाएं तो एक बार हमने यहां पर थोड़ी से स्नेक्स खाएं और बहुत अच्छा लगा प्रवीन जी से मिलके उनसे मैंने कार्ड भी ले लिया अगर कॉंटेक्ट करना होगा तो अगर आपको कभी भी यहां पर आना होगा तो मैं उनका कॉंटेक्ट नमबर जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स म मतलब की अख्रोट याने की वालनट्स तो यहां पर बहुत जादा अख्रोट के पेड़ होते हैं तो लोग अपने घर बनाने के लिए वो उन पेड़ों को कट करते हैं इसलिए इस जगा का नाम है चानी खोड़ इट मेंस कि यहां पर बहुत जादा अख्रोट के पेड़ ह बोते हैं तो यह है नानी जी और यह बना रहे हैं टोकरी तो यह जो टोकरी है यह घास की बना रहे हैं तो कितने दिन में बन जाती नानी जी कितने दिन ना लगा लगा है कि तीन चार दिन में यह जो टोकरी है यह बन के तियार हो जाती है तो यह जो हमारे नानी जी है यह है नानी जी मेरे ममी जी के मेरे सासुमा के ममी जी और यह है उनकी सिस्टर तो तयार होके यह बास्केट इस तरीके की बनती है और यह मुझे गिफ्ट मिली नानी जी की तरफ से तो यह देखिए पुदीना कितनी अच्छी तरह से यहाँ पे लगा हुआ है तो अब मैं दिखाती हूँ नानी जी का खेत तो यहाँ पे इतने नैरो जो है रास्ते होते हैं खेतों में जाने के लिए और इनके खेत में जो है सबसे ज़्यादा है अनार के पेड़, अखरोट के पेड़ और नाशपती के पेड़ तो यह जो है यह लगा हुआ हरा धन्या और यह है मेथी लगी हुई और यह है अनार के पेड़ जो की सीडलेस अनार है इनके पास जो की खाने में बहुत ही मीठा होता है और इसमें सीड्स नहीं होते हैं तो यहाँ पे देखिए अनार जो है कितने सारे लग चुके हैं और सबसे जादा जो है इनका अनार का बिजनस है यहाँ पे अनार बहुत अच्छे से होता है और यह है अखरोट का पेड याने की वालनट का पेड और यहाँ पे जो है अखरोट थोड़े थोड़े आने भी तो यह देखिए एक छोटा सा अखरोट है पेड़ पे लगा हुआ नानी जी गाय को जो है बाहर निकाल रहे है क्योंकि यहां पर थोड़ी ठंडो चुकी है तो इस टाइम उसरे धूप के जरूरत है तो यहां पर जो इन्होंने गाय रखी होती है मैं भी के आल बाता है झाल साथ सुआ सा यहां पर जो देखिए त्क्त्त्त्त्त्त्त्त्त पाता हुआ उवड़ी प्याँ जाईका हुआ प्याँ तो यहां पे जो है घास सुकाने के लिए रखा है ताकि सर्दियों में गाए के काम आ सके खाने के लिए और यहां पे बनाए हुए है गाए के गोबर के उपले जो की धूप में सुका के इन्हें जलाने के काम आते हैं और ये नाना जी ने यहाँ पर एक घर बनाया हुआ है दो तिन मंजिल का और एक फ्लोर जो है उपर किराय पर दिया हुआ है तो ये देखिए पहाडी के उस तरव भी लोगों ने बहुती सुन्दर घर बनाये हुए है और ये जो नदी आप देख रहे हैं ये है पारवती नदी तो अब मैं अपने घर पहुंच चुकी हूँ नानी जी हमारे साथ नहीं आए क्यूंकि उनकी तबियत थोड़ी ठीक नहीं लग रही थी तो उन्होंने कहा कि मैं दो तिन दिन के बाद आऊंगी तो अगर आपको मेरा व्लोग पसंद आए तो लाइक जरू कर दे मेरे वीडियो को और जादा से जादा शेयर करें सब्सक्राइब करें इसी तरीके के अच्छे अच्छे व्लोग देखने के लिए मिलते हैं आपसे नेक्स व्लोग में तब तक के लिए धन्यवाद